इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा kinematics का लेक्चर नंबर 15 और friction force यानी घर्षण बल का पार्ट फर्स्ट। ऑलरेडी मैं आपको सर्कुलर मोशन के 5 लेक्चर कवर कर चुका हूं, ठीक है ना। और अब मैं आपको इस वीडियो के अंदर friction को डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा। एक्चुअल में friction force के कम से कम 3 से 4 लेक्चर आएंगे जिनमें मैं आपको friction force को डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा। अब देखो friction यानी घर्षण, एक्चुअल में friction का मीनिंग क्या होता है, आपको मैं इस वीडियो के अंदर friction को एकदम जीरो लेवल से एक्सप्लेन करूंगा। उसके बाद मैं आपको friction की कॉन्सेप्चुअल डीप स्टडी कराऊंगा और उसके बाद friction पर बेस्ड जो Airforce और Navy एग्जाम के अंदर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो सॉल्व कराऊंगा, ठीक है ना। तो देखो कुछ friction से रिलेटेड चीजें, कुछ टर्म्स जानना नेसेसरी है, वो चीजें मैं आपको प्रैक्टिकली यहाँ एक्सप्लेन भी करूंगा, लेकिन कुछ टर्म सीखना जरूरी है कि friction कहां लगता है, कैसे लगता है, कौन-कौन सी किस डायरेक्शन में लगता है, ये सब चीजें जानना नेसेसरी है। तो देखो एक्चुअल में friction एक टाइप का फोर्स है, एक टाइप का बल है। ये फोर्स किसी बॉडी के चलने का अपोज करती है। अगर वो बॉडी चल रही है तो उसका अपोज करती है, रुक जाने नहीं देती, ठीक है ना, उसको रोकने की कोशिश करती है। पहला पॉइंट क्लियर। एक्चुअल में friction एक टाइप का फोर्स है और एक किसी बॉडी को चलने का अपोज करता है। दूसरा पॉइंट, एक्चुअल में friction नेचर का एक एजेंट भी माना जाता है। नेचर का एजेंट से मतलब क्या है? मतलब यह है कि ये चाहता है कि हमेशा दो बॉडी कांटेक्ट में रहे, वो दोनों कभी अलग ना हो। दो बॉडी क्यों? क्योंकि friction हमेशा किन्हीं दो बॉडी के बीच में ही लगता है, तो it act between two bodies. तो क्लियर है, friction हमेशा दो बॉडी के बीच में ही लगता है और friction एक नेचर का एजेंट है, ये नहीं चाहता कि वो दो बॉडी जो कांटेक्ट में है वो कैसे भी अलग हों। ये पूरी अपनी कोशिश रखता है कि ये दोनों बॉडी हमेशा कांटेक्ट में रहनी चाहिए, ठीक है। अच्छा, तीसरा पॉइंट, एक्चुअल में friction रिलेटिव मोशन का अपोज करता है। अभी रिलेटिव मोशन क्या है?
एक बॉडी मोशन में है और एक बॉडी रेस्ट में है, ठीक है ना। एक्चुअल में मैंने बताया था कि friction हमेशा दो बॉडी के बीच में लगता है, तो उनमें से एक बॉडी मोशन में है और एक बॉडी रेस्ट में है, ऐसे मोशन को हम रिलेटिव मोशन कहते हैं, ठीक है ना। तो उस मोशन का ये अपोज करता है, ठीक। अगर ये उस मोशन का, रिलेटिव मोशन का अपोज करता है तो इसको हम अपोजिंग फोर्स के नाम से भी जानते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट पॉइंट, एक्चुअल में friction हमेशा सरफेस के टेंजेंशियली लगता है। ये उसकी डायरेक्शन है friction की लगने की, कि वो हमेशा, friction हमेशा किसी सरफेस के टेंजेंशियली ही लगता है, ठीक। तो ये मैंने जो टर्म आपको बताई है ये टर्म इंपॉर्टेंट है, इन टर्म को अब मैं आपको यहाँ एक्सप्लेन करूँगा, ठीक। तो देखो ये मेरे पास मान के चलो एक बॉक्स है, ठीक, एक बॉक्स है एम मास का, ठीक, एक एम मास का बॉक्स है, ठीक। अब देखो, और एक ये किसी सतह पर रखा हुआ है, ये कोई सरफेस है, ठीक है, कोई सरफेस है आप, ठीक है, ये एक सरफेस मानो ऐसे करके, दिस इज अ सरफेस। तो एक तो ये तो हो गई आपकी बॉक्स की सरफेस येलो वाली, और एक ग्रीन वाली जो सरफेस हो गई दूसरी सरफेस है, ठीक है, तो दो सरफेस हो गई। अब देखो एक कमजोर सा इंसान इसमें धक्का लगा रहा है, ठीक है ना, इसमें धक्का लगा रहा है एफ फोर्स से, कितनी फोर्स से, एफ फोर्स से, ठीक है। और ये जो बॉक्स है ना वो हैवी बॉक्स है, कैसा है, हैवी, हैवी बॉक्स। अगर ये हैवी बॉक्स है तो ये मूव नहीं कर रहा है, यानी इज नॉट मूविंग, ठीक है, box is not moving, box is not moving, box move नहीं कर रहा है। होता है ना हमारे साथ, अगर ट्रक है या बस हो, अगर मैं उसमें धक्का लगाऊँ, हम उसमें फोर्स लगा रहे होते हैं लेकिन वो मूव नहीं करता, क्योंकि उसको जितनी फोर्स की रिक्वायरमेंट है वो हमारे पास नहीं है, उतनी सफिशिएंट फोर्स हमारे पास नहीं है उसको मूव कराने के लिए। ठीक वैसे इसको ऐसे समझो कि बॉक्स इतना हैवी है कि ये उतना फोर्स नहीं लगा सकता उसको मूव कराने के लिए, लेकिन ये फोर्स लगा जरूर रहा है कुछ ना कुछ, ठीक है ना। तो देखो होता क्या है, कि एक्चुअल में आप देख रहे हैं एफ फोर्स लगा रहा है, लेकिन ये बॉडी मोशन में नहीं है, मूव नहीं कर रही है। उधर से फोर्स लगा रहा है लेकिन ये मोशन में नहीं है, ठीक है ना, मूव ही नहीं कर रहा। तो आप देखो ये जो फोर्स लगा रहा है वो इस डायरेक्शन में लगा रहा है, यानी इस डायरेक्शन में, इस वाली डायरेक्शन में, जिसको मैं बोल रहा हूँ एक्स एक्सिस। क्या बोल रहा हूँ? एक्स डायरेक्शन या एक्स एक्सिस डायरेक्शन। तो अगर मैं तुमसे बोलूं कि एक्स डायरेक्शन में फोर्स कितना होगा जो वो लगा रहा है, एक्स डायरेक्शन में फोर्स कितना होगा, अकॉर्डिंग टू न्यूटन्स लॉ क्या हो जाएगा वो फोर्स, एफ बराबर एम ए, ठीक है ना। एफ वो जो फोर्स लगा रहा है, जो फोर्स लगा रहा है उस बॉक्स के अंदर, उस फोर्स को हम बोलते हैं अप्लाइड फोर्स। क्या बोलते हैं उसको हम? अप्लाइड फोर्स, यानी आरोपित बल, अप्लाइड फोर्स। तो किसी बॉडी को हमें मोशन में चालू करने के लिए जो हम फोर्स लगाते हैं उसको हम बोलते हैं अप्लाइड फोर्स, दैट इज आरोपित बल, ठीक। तो ये वो फोर्स है, एफ है, M is the mass of this body या बॉक्स, ए क्या है? एक्सेलरेशन। सिंपल सा हमें पता है अगर किसी बॉडी के पास फोर्स होता है तो उसके पास एक्सेलरेशन भी होता है, ठीक है ना। तो अगर मैं यहाँ से एक्सेलरेशन का फॉर्मूला निकालूं इस एक्स डायरेक्शन में, तो एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या निकल के आएगा? एफ बाई एम, ठीक है ना। ये आपका क्या निकल के आ जाएगा? एक्सेलरेशन, क्योंकि अगर फोर्स होगा तो उसके पास एक्सेलरेशन भी जरूर होगा। तो मैं बोल सकता हूँ, ये चीज बोल सकता हूँ कि acceleration is not equal to zero, ठीक है ना, क्योंकि सिंपल वो फोर्स तो लगा ही रहा है, अगर वो फोर्स लगा रहा है तो उसके पास एक्सेलरेशन भी होगा, तो acceleration is not equal to zero. लेकिन आप एक चीज देखो, यहाँ से मैं एक्सेलरेशन का एक फॉर्मूला देता हूँ आपको, वो होता v2 minus v1 upon delta t, clear है। मैं अगर ऐसा बोलूं कि v2 is not equal to v1, ठीक है ना, v2 is not equal to v1, इस बात का मतलब क्या है? इस बात का मतलब है कि वेलोसिटी का डिफरेंस है। आप देखो v2 माइनस v1 है, मैं बोल रहा हूँ कि v2 is not equal to v1, दोनों इक्वल नहीं है। इस बात का मतलब क्या है? वेलोसिटी चेंज हो रही है। अगर वेलोसिटी चेंज हो रही है, इस बात का मतलब क्या है? वहाँ क्या प्रोड्यूस हो रहा है? एक्सेलरेशन। वहाँ क्या प्रोड्यूस हो रहा है? एक्सेलरेशन। तो यहाँ एक्सेलरेशन भी क्या होगा? जीरो के बराबर नहीं होगा, नॉट इक्वल टू जीरो, कुछ ना कुछ एक्सेलरेशन जरूर होगा। ये बात समझ में आ रही है? लेकिन अब देखो, ये बात क्लियर है कि अगर हम एफ फोर्स लगा रहे हैं तो उसके पास एक्सेलरेशन जरूर होगा। ये बात मैंने आपको वेलोसिटी की टर्म में बता दी, फोर्स की टर्म में बता दी। लेकिन एफ फोर्स लग रहा है लेकिन ये बॉक्स मूव नहीं कर रहा। अगर मैं इसको यहाँ से देखूँ ऐसे सोचो एक ट्रक है और ट्रक के पीछे से कोई एफ फोर्स लगा रहा है और मैं उस ट्रक के जस्ट सामने हूं, मुझे क्या पता कोई पीछे से फोर्स लगा रहा है, क्योंकि मैं तो यही समझूंगा कि जब वो ट्रक नहीं चल रहा दैट मींस वो मोशन में है ही नहीं, मतलब उसको कोई फोर्स नहीं लगा रहा होगा। लेकिन एक्चुअल में फोर्स, फोर्स लग रहा है, पीछे से कोई इंसान फोर्स लगा रहा है, लेकिन वो ट्रक मूव नहीं कर रहा है, उसके पास नहीं है उतना सफिशिएंट फोर्स उसको मूव कराने के लिए, लेकिन फोर्स तो लगा रहा है। लेकिन अकॉर्डिंग टू मी अब मैं क्या देखूंगा यहां से कि वो मूव ही नहीं कर रहा। अगर वो मूव नहीं कर रहा तो मैं क्या सोचूंगा कि इसका जो एक्सेलरेशन है वो क्या है, जीरो। ये बात क्लियर है। अगर उसका एक्सेलरेशन जीरो है तो इस बात का मतलब क्या है, इस बात का मतलब है कि उसका ऊपर जो फोर्स होगा, नेट फोर्स, वो क्या होगा, जीरो। उस पर नेट फोर्स क्या होगा, जीरो। यानी एफ फोर्स लगा रहा है इंसान, मैं इधर से देख रहा हूं तो मुझे बॉडी मोशन में नहीं दिखाई दे रही, इस बात का मतलब है कि एक्सेलरेशन जीरो यानी उस पर नेट फोर्स जीरो है। लेकिन न्यूटन साहब क्या बोलते हैं कि अगर किसी ऑब्जेक्ट पर आप फोर्स लगा रहे हैं तो उसके पास एक्सेलरेशन जरूर होगा। हम फोर्स लगा रहे हैं लेकिन हमें इधर से क्या दिख रहा है, उसका एक्सेलरेशन जीरो, मूव करता नहीं दिखाई दे रहा, मूव करता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। मतलब या तो ये न्यूटन का लॉ गलत है, ठीक है ना, या फिर हम यहां कुछ मिस्टेक्स कर रहे हैं, क्योंकि अगर फोर्स लग रहा है तो उसके पास एक्सेलरेशन होना चाहिए, वो मूव करना चाहिए। मेरी बात तुम्हें समझ में आ रही है ना? उधर से फोर्स लग रहा है लेकिन मैं इधर से देख रहा हूं तो एक्सेलरेशन जीरो, बॉडी मूव नहीं कर रही, एक्सेलरेशन जीरो। लेकिन न्यूटन साहब बोलते हैं कि अगर किसी ऑब्जेक्ट पर फोर्स लग रहा है उसके पास एक्सेलरेशन जरूर होगा, लेकिन हो क्या रहा है, यानी कुछ न कुछ एक ऐसी चीज जरूर यहां लग रही होगी कि जो बंदा वो एफ फोर्स लगा रहा है उसको वो बैलेंस कर रही है, ऐसा कुछ न कुछ तो जरूर होगा। वो जो चीज इस एफ फोर्स को, अप्लाइड फोर्स को बैलेंस कर रही है, उस फोर्स को ही हम बोलते हैं friction force. Yes, that's a friction force. बात क्लियर हुई कि जो एफ फोर्स आप लगा रहे हैं उसको मूव कराने के लिए, वो उसको मूव नहीं होने दे रहा, उसको बैलेंस कर रहा है। कौन? Friction force. उसी फोर्स को हम क्या बोलते हैं? Friction force. क्लियर है? और ये कहां लगता है? ये हमेशा सरफेस के टेंजेंशियली लगता है। ये सरफेस है तो सरफेस के क्या लगेगा? ये टेंजेंशियली लगेगा। क्लियर? और क्या लगेगा? Friction force. Friction force. Clear बात? ये बात क्लियर हुई कि वो टेंजेंशियली इस तरीके से लगेगा। कहां लगेगा? इन दोनों बॉडी के बीच में लगेगा, बिटवीन द बॉडी। ये भी बात क्लियर है। अब देखो आगे, अब मैं अगर इसका एक एफबीडी बनाऊं यानी फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊं तो देखो आप, ये है मेरे पास, ये आपका बॉक्स, ठीक, एम मास का बॉक्स है और ये एक सरफेस है जिस पर ये रखा हुआ है, ठीक, क्लियर। और इस पर लग रही है एक एफ फोर्स इस डायरेक्शन में, और इसके जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में क्या लग रहा है, एक friction force, क्लियर, टेंजेंशियली उस सरफेस के, ठीक है ना। अब देखो यहाँ क्या लग रहा होगा, इस बॉडी पर वर्टिकल डाउनवर्ड डायरेक्शन में इसका वेट लग रहा होगा, दैट इज एम जी, और ऊपर की तरफ क्या लग रहा होगा, नॉर्मल रिएक्शन। ये बात समझ में आ रही है, ठीक है ना। अब देखो अगर मैं आपसे यहाँ एक्सेलरेशन निकलवाऊं, ठीक है, तो एक्सेलरेशन कैसे निकालेंगे आप, F net upon M, net force. अब टोटल फोर्स कैसे निकालेंगे आप, इस फोर्स में से यानी अप्लाइड फोर्स में से आप क्या माइनस कर दोगे, friction force. जो फोर्स आप लगा रहे हैं अब उसको जो रोक रहा है, ठीक है ना, वो जो फोर्स हम लगा रहे हैं उस फोर्स में से आप friction force माइनस कर दो, नेट फोर्स निकल के आ जाएगा, ठीक है ना। तो F minus F upon M, clear. लेकिन मुझे क्या दिख रहा है, ये ऑब्जेक्ट, ये बॉक्स दिखाई नहीं दे रहा, इसका मतलब एक्सेलरेशन कितना है, जीरो। मैं तो ऐसे समझूँगा एक्सेलरेशन जीरो जब मुझे मूव करता हुआ नहीं दिखाई दे रहा। तो ये जो कंडीशन है, मान के चलो यहाँ एक्सेलरेशन कितना आ गया, जीरो, तो जीरो बराबर क्या आ जाएगा, F minus F upon M. तो एफ माइनस एफ बराबर क्या आ जाएगा, जीरो, तो एफ बराबर क्या आ गया, एफ। यानी कब, कब की कंडीशन है, when acceleration equal to zero, तब की कंडीशन है। यानी जो अप्लाइड फोर्स है और जो friction force है वो दोनों इक्वल होंगे मैग्नीट्यूड में, लेकिन डायरेक्शन में क्या होंगे, अपोजिट। अगर एक इधर लग रहा है तो एक इधर लग रहा है, तो मैं बोल सकता हूं अपोजिट, अपोजिट इन डायरेक्शन, ठीक है ना। दोनों फोर्स कैसे होंगे, डायरेक्शन में अपोजिट होंगे, लेकिन दोनों का मैग्नीट्यूड कैसा होगा, सेम। यही कारण था कि जो ट्रक है, ये जो बॉक्स है, ये एफ फोर्स लगाने पर भी आगे की तरफ मोशन में नहीं हो पा रहा था, क्योंकि जितना फोर्स ये लगा रहा था उतना ही फोर्स बैकवर्ड डायरेक्शन में लग रहा था, उसके अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा था, ठीक है ना। तो ये बात तो क्लियर हो गई होगी। अब मैंने एक वर्ड बोला था relative motion, relative motion word बोला था। तो देखो मैं इसको ऐसे भी समझ सकता हूं, मान के चलो ये मेरे पास एक बॉक्स है जिसको मैं बोल रहा हूं ए बॉक्स, और ये बॉक्स रखा हुआ है किसी दूसरे बॉक्स के ऊपर, ठीक है। तो ये एक बॉक्स है दूसरा, this is called B box, ठीक है ना। ये इन दोनों की सरफेस है बीच की, क्लियर। अब देखो मैं इसमें धक्का लगा रहा हूं एफ फोर्स से, ये मूव कर रहा होगा, लेकिन सरफेस के दोनों के बीच में बिटवीन द सरफेस क्या आएगा, यहाँ एक friction लगेगा, दैट इज अपोजिट डायरेक्शन में। friction force कहां लगेगा, अपोजिट डायरेक्शन में। और इस बॉडी में मैं फोर्स लगा रहा हूं, लेकिन friction force जनरेट हो गया। अब ये फोर्स, friction force क्या कर रहा है, इस बॉडी को मोशन में नहीं होने दे रहा। जब तक ये पूरी कोशिश करेगा, पूरी कोशिश करेगा कि ये बॉडी दोनों कैसे भी कांटेक्ट से ना हटें, पूरी कोशिश करता है। तो मैंने बोला था इसी मोशन को हम क्या बोलते हैं, रिलेटिव मोशन। एक बॉडी में एफ फोर्स लगा रहा हूं तो मोशन में है और दूसरी बॉडी रेस्ट में है, ठीक है ना। उसके रिलेटिव मोशन का क्या करेगी, अपोज। वो जा रहा है, फोर्स लगा रहे हैं ए बॉक्स पे तो वो जा रहा है, लेकिन अगेन जैसे ही इस पर एफ फोर्स लगा रहे हैं हम तो अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स जनरेट हो जाता है, दैट इज friction force. अब उसका क्या करता है, अपोज। तो हम क्या बोल रहे थे कि रिलेटिव मोशन का क्या करता है, अपोज करता है, ठीक है ना। दूसरी बात, एक्चुअल में friction force एक एडजस्टेबल फोर्स होता है, ये अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट होता रहता है, जितनी नीड है उसके अकॉर्डिंग ये एडजस्ट करता है, ठीक है ना। तो friction force एक एडजस्टेबल फोर्स है, ठीक है। तो ये चीजें आप नोट करो, ये आपका बेसिक था, जरूरी है जानना, क्योंकि NAVY का पेपर कॉन्सेप्चुअल आता है, आसान पेपर नहीं आता NAVY का, ठीक है ना। तो ये चीजें आप नोट करो। इसके बाद मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा टाइप्स ऑफ friction, यानी friction के प्रकार। अब देखो टाइप्स ऑफ friction, यानी घर्षण कितने टाइप का होता है। एक्चुअल में घर्षण दो टाइप का होता है, ठीक है ना। एक तो होता है static friction, ठीक है, पहला पॉइंट static friction, टिक friction, इसे बोलते हैं हम स्थैतिक घर्षण। और दूसरा होता है काइनेटिक friction, ठीक है ना, दूसरा होता है काइनेटिक friction, काइनेटिक friction यानी गतिज घर्षण, ठीक है। देखो आप बुक्स के अंदर एक friction और पढ़ते होंगे जिसका नाम है rolling friction, ठीक है ना, और एक friction और पढ़ते होंगे आप जिसका नाम है limmiting friction. पहले मैं आपको limmiting friction की बात कर लेता हूं। एक्चुअल में limmiting friction नाम की इस दुनिया में कोई चीज एग्जिस्ट ही नहीं करती, ऐसा कोई friction होता ही नहीं है, ठीक है ना। बहुत इंपॉर्टेंट बात, एक डिफरेंट टाइप का friction नहीं है limmiting friction, ठीक है ना। एक्चुअल में जो static friction होता है, जो आपका स्थैतिक घर्षण होता है, जब ये मैक्सिमम कंडीशन पर पहुंच जाता है, मैक्सिमम, उस मैक्सिमम कंडीशन को, static friction की उस मैक्सिमम कंडीशन को ही हम limmiting friction कहते हैं। कोई डिफरेंट टाइप का friction नहीं है, ठीक है ना। तो static friction की जब कंडीशन मैक्सिमम हो जाती है, उसी friction को हम limmiting friction का नाम दे देते हैं कि लिमिट, बस इसके ऊपर जा ही नहीं सकता, अब लिमिट लग गई, इससे ऊपर अब ये एग्जिस्ट ही नहीं करेगा, friction काम ही नहीं करेगा। तो मैक्सिमम कंडीशन जब static friction की हो जाती है उसी को हम limmiting friction कहते हैं। अलग टाइप का कोई और limmiting friction नहीं होता, ठीक है। एक होता है rolling friction, आपको अभी rolling friction मैं आपको बाद में एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है ना। जैसे जैसे वीडियोस आती जाएंगी friction के अंदर वो मैं आपको बाद में एक्सप्लेन करूंगा। फिलहाल आपको मेनली मुझे दो टाइप के friction एक्सप्लेन करने हैं, एक तो static friction, एक काइनेटिक friction और एक rolling friction, वो बाद में एक्सप्लेन करना है, ठीक है ना। अब देखो सबसे पहले इन दोनों में मुझे जो एक्सप्लेन करना है वो है काइनेटिक friction, और काइनेटिक friction के बाद मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा static friction, ठीक है ना। तो देखो काइनेटिक friction सबसे पहला मुझे आपको एक्सप्लेन करना है वो है काइनेटिक friction. काइनेटिक friction देखो ये friction तब लगता है जब कोई बॉडी मोशन में होती है, तब जब कोई बॉडी मोशन में होती है तब ये friction लगता है, जिसे हम बोलते हैं काइनेटिक friction, गतिज घर्षण। तो मैं बोल सकता हूं when a body is in motion तब ये काम करता है। क्लियर है बात? जब बॉडी मोशन में होती है तब कौन सा friction काम करता है? काइनेटिक friction. दूसरा पॉइंट, दूसरा पॉइंट ये कि ये जो friction force है वो कांस्टेंट होता है। क्या होता है? कांस्टेंट। कांस्टेंट भले होता है लेकिन हम इसकी वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। अभी मैं आपको न्यूमेरिकल कराऊंगा, वहां आप देखोगे मैं आपको काइनेटिक friction की वैल्यू निकाल के दिखाऊंगा। एक्चुअल में काइनेटिक friction एक कांस्टेंट friction है, लेकिन हम इसकी वैल्यू निकाल सकते हैं, ठीक है, इसका मान निकाल सकते हैं। तो मैं बोल सकता हूं कि it is constant force, it is constant force. तो काइनेटिक friction एक कांस्टेंट फोर्स होता है, लेकिन हम इसकी वैल्यू निकाल सकते हैं, ठीक है ना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं बोल सकता हूं, हम इसकी वैल्यू निकाल सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है ना, निकाल सकते हैं। ये बात क्लियर। अच्छा, अब देखो मैं एक एफबीडी बनाता हूं, उससे और चीजें देखते हैं हम। ये मेरे पास वही बॉक्स है, ठीक है, और एक सरफेस पर रखा हुआ है, ठीक, और इस बॉक्स का मास है m और इस पर एक F फोर्स लग रहा है, ठीक है, ठीक है ना। और अब F फोर्स लग रहा है तो बॉडी मोशन में है। अगर ये बॉडी मोशन में है तो इसके अपोजिट डायरेक्शन पर, ठीक है, सरफेस के टेंजेंशियली एक फोर्स काम करता है, जिसे हम क्या बोल रहे थे, friction force. अगर बॉडी मोशन में है तो अब वो friction कौन सा कहलाएगा, kinetic friction, that is F K, ठीक है ना। इसको हम किससे नोट करते हैं, काइनेटिक friction एफ के, ठीक है, ये बात क्लियर। और static friction को किससे नोट करेंगे, एफ एस, static friction और एक काइनेटिक friction, क्लियर। अब देखो इस पर और कितने टाइप के फोर्स काम करते हैं। एक तो इस बॉडी का जो वेट है वो कहाँ लगता है, वर्टिकल डाउनवर्ड में, दैट इज mg, और ऊपर की तरफ इसको बैलेंस करने के लिए एक फोर्स लगता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, नॉर्मल रिएक्शन फोर्स, ठीक है, जिसको हम एन से भी रिप्रेजेंट करते हैं और आर से भी इसको रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। आप आर से कर सकते हैं, एन से भी कर सकते हैं। तो यहाँ जो काइनेटिक friction की वैल्यू है वो कितनी होती है, देखो काइनेटिक friction की जो वैल्यू निकल के आती है वो होती है आपकी म्यू के into N. F K is the kinetic friction, N is the normal reaction, ठीक है, यानी प्रतिक्रिया बल। म्यू के क्या है, ये म्यू के एक कांस्टेंट टर्म होती है, ठीक है ना, यानी इसको बोलते हैं हम coefficient of, coefficient of, coefficient of kinetic friction, kinetic friction, ठीक है ना। एक्चुअल में हम बोलते हैं ना कि देखो ये बोर्ड है, चिकना है या खुरदरा है, ठीक है ना, कोई भी सरफेस, कोई भी सरफेस चिकनी है, कितनी खुरदरी है, उसकी कुछ वैल्यू निकालने के लिए भाई कुछ तो वैल्यू होती होगी, कितना चिकना है कितना खुरदरा है, कुछ तो मान होता होगा चिकना है खुरदरे का, ठीक है ना। वो कितना खुरदरा है कितना चिकना है, उसकी वैल्यू को जो डिसाइड करता है कितनी वैल्यू है, कितना मान है उसका, वो आपका कोफिशिएंट ऑफ काइनेटिक friction कहलाता है। और ये कोफिशिएंट ऑफ काइनेटिक friction किसका निकालते हैं हम, किसी सतह का निकालते हैं, किसी सरफेस का निकालते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट बात कि हम जो म्यू के है वो किसका निकालते हैं, हम किसी सरफेस का कैलकुलेट करते हैं, किसी सरफेस का निकालते हैं कि कितना सरफेस खुरदरी है और कितना सरफेस स्मूथ है, ठीक है ना। तो मैं बोल सकता हूं म्यू के किसका निकालते हैं हम, हम किसी सरफेस का, ठीक है, किसी सरफेस का म्यू के कैलकुलेट करते हैं, ठीक है ना, कैलकुलेट करते हैं। ये बात क्लियर होगी, ठीक है ना। तो ये कुछ पॉइंट्स थे काइनेटिक friction से रिलेटेड। अभी कुछ और डिफरेंट पॉइंट्स हैं काइनेटिक friction से रिलेटेड, लेकिन उससे पहले मुझे आपको एक न्यूमेरिकल कराना है, ठीक है, दो न्यूमेरिकल कराने हैं, इसको आप बहुत अच्छे से नोट करो, फिर मुझे आपको दो न्यूमेरिकल कराने हैं और उसके बाद अभी फिर मुझे अभी और काइनेटिक friction के बारे में आपको डिटेल में एक्सप्लेन करना है, ठीक है। अब देखो, अब आपके सामने दो टाइप के क्वेश्चंस हैं और इन दोनों टाइप के क्वेश्चंस के अलावा navy में क्वेश्चंस नहीं बनेगा, ठीक है ना। तो इसी टाइप के आपको क्वेश्चंस प्रैक्टिस भी करने हैं, ठीक है। तो देखो ये आपके पास एक बॉक्स है, ठीक है ना, और इस बॉक्स का मास दे रखा है 5 किलोग्राम, और इसको ये 5 किलोग्राम के बॉक्स को 20 न्यूटन के फोर्स से खींच रहा है, यानी ये मूव कर रहा है, ठीक है ना, चल पड़ा है, 20 न्यूटन के फोर्स से ये बॉक्स चल पड़ा है, ठीक है। और यहाँ आपको कोफिशिएंट ऑफ काइनेटिक friction उसकी वैल्यू दे रखी है 0.2, यानी गतिज घर्षण गुणांक की वैल्यू कितनी दे रखी है 0.2। हमसे बोल रहा है सवाल, तीन क्वेश्चन पूछे उसने कि नॉर्मल रिएक्शन बताओ कितना होगा इस पर, यानी प्रतिक्रिया बल। दूसरा हमसे बोल रहा है कि friction force यानी काइनेटिक friction force बताओ वो कितना होगा, क्योंकि अगर बॉडी मोशन में friction कौन सा, काइनेटिक friction, तो कौन सा friction निकलवा रहा है वो, काइनेटिक friction. और तीसरा हमसे बोल रहा है कि इस पूरे सिस्टम का एक्सेलरेशन बताओ कितना होगा। क्लियर है? तो देखो नॉर्मल रिएक्शन, पहला काम नॉर्मल रिएक्शन, ठीक है। तो देखो ए, आप देखो कि इस बॉक्स का जो वेट है वो कहां लगेगा, टू वाट्स, ठीक है, कितना एम जी, ऊपर की तरफ क्या लगेगा, नॉर्मल रिएक्शन, कोई प्रॉब्लम। अब एम जी मास कितना है इसका फाइव और जी की वैल्यू कितनी है टेन, तो कितना हो जाएगा एम जी फिफ्टी। और एन किसके बराबर होगा इस एम जी के, तो एन बराबर होगा किसके, एम जी के, और एम जी का मान कितना आ गया फिफ्टी, तो नॉर्मल रिएक्शन कितना आ गया फिफ्टी, कोई प्रॉब्लम, ठीक है। तो कितना फोर्स निकल के आ गया फिफ्टी न्यूटन, ठीक। ये तो मेरे पास नॉर्मल रिएक्शन निकल के आ गया, सिंपल। दूसरा हमसे बोल रहा है friction force निकालो, यानी काइनेटिक friction. अगर बॉडी मोशन में, उसने बोला कि बॉडी मोशन में है, तो काइनेटिक friction अगर हम निकालेंगे तो देखो क्या होगा कि एफ के बराबर म्यू के इंटू एन, सिंपल। म्यू के की वैल्यू कितनी दे रखी है आपको सवाल के अंदर, जीरो पॉइंट टू इंटू एन की वैल्यू कितनी है फिफ्टी। जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा, पचास दूनी सौ, हंड्रेड यानी टेन, तो ये कितना फोर्स टेन न्यूटन, ठीक है। तो हमारे पास काइनेटिक friction की वैल्यू भी टेन के टेन न्यूटन निकल के आ गई। अब मुझसे क्या निकलवा रहा है, इस सिस्टम का एक्सेलरेशन निकालो कितना होगा, ठीक है। तो देखो थर्ड केस एक्सेलरेशन, त्वरण कैसे निकालोगे आप एक्सेलरेशन। इस सिस्टम का मैंने बताया था एफ नेट अपॉन मास, और एफ नेट का मतलब क्या है कि जब ये मोशन में होगा तो इसके पीछे एक काइनेटिक friction और लग रहा होगा एफ, ठीक है, सरफेस के टेंजेंशियली, और उस एफ की वैल्यू कितनी आ गई, काइनेटिक friction की वैल्यू टेन न्यूटन। तो आप जो नेट फोर्स निकालेंगे तो क्या करोगे, अप्लाइड फोर्स में से काइनेटिक friction माइनस कर दोगे, वो क्या आ जाएगा आपका बीस में से दस माइनस कर दो, और मास कितना दे रखा है इसका फाइव, तो बीस में से दस किया तो कितना बचा दस, दस बटे पांच कितना आ गया two, two metre per second square. ये तुम्हारा एक्सेलरेशन निकल के आ गया। एक और चीज मुझे आपको एक्सप्लेन करनी है इस क्वेश्चन के थ्रू। आप देख रहे हैं जब तक हम काइनेटिक friction से मैक्सिमम अप्लाइड फोर्स नहीं लगा देंगे तब तक बॉडी मोशन में नहीं जाएगी। आप देखो यहां बॉडी को मैंने जो फोर्स लगाया है कितना है बीस न्यूटन, और काइनेटिक friction कितना निकल के आ रहा है टेन न्यूटन, यानी अप्लाइड फोर्स क्या है मैक्सिमम है काइनेटिक friction से। दैट मींस तभी बॉडी क्या कर सकती है मोशन में हो सकती है। तो मोशन में जाने के लिए जो अप्लाइड फोर्स है वो मैक्सिमम होना चाहिए काइनेटिक friction के। ये बात तो क्लियर है, ठीक है। तो इनके आंसर्स ये आ गए। अब देखो ये एक डिफरेंट लेवल का सवाल है, ठीक है ना। इसको देखो आप, ये क्या बोल रहा है कि ये जो बॉडी है ये भी किसमें, मोशन में है। किसमें है ये बॉडी, मोशन में, ठीक, ये बॉडी मोशन में है। उसने आपको एक बॉक्स दिया है, उस बॉक्स का जो मास है वो कितना है, 2 किलोग्राम, ठीक है ना। और आपको उसने क्या कर रखा है, इस तरीके से एक फोर्स लग रहा है इस पर, इस तरीके से। वो फोर्स कितना लग रहा है, 10 न्यूटन। कितना लग रहा है, 10 न्यूटन। और बोल रहा है कि यहां से उसने एक आपको एक्स एक्सिस डायरेक्शन से और जो फोर्स लग रहा है उससे कितना डिग्री का एंगल बन रहा है, 45, 45 डिग्री का एंगल बन रहा है। क्लियर है? तो हमसे सवाल पूछ रहा है कि इस सिस्टम का आप नॉर्मल रिएक्शन बताओ, काइनेटिक friction बताओ और एक्सेलरेशन बताओ, जब, जब इसका कोफिशिएंट ऑफ काइनेटिक friction यानी गतिज घर्षण गुणांक 0.2 दे रखा हो। सिंपल। देखो इसको सॉल्व करने के लिए आपको चीज क्लियर होनी चाहिए। मैं इस फिगर को यहां नीचे बना देता हूं इस तरीके से, देखो, ठीक है। इस पर जो फोर्स लग रहा है वो इस तरीके से लग रहा है टेन रूट टू, ठीक है। और इस एक्सिस से इसका जो एंगल है वो 45 डिग्री है, ठीक। और इसका जो मास है वो कितना है, 2 किलोग्राम। अब देखो आप, इस 10 न्यूटन के दो रिजल्टेंट होंगे, टेन रूट टू के कितने रिजल्टेंट होंगे, दो। एक तो जिस डायरेक्शन में एंगल बन रहा है एक्स एक्सिस, और एक कहां होगा, एक ऊपर की तरफ होगा, ये बात क्लियर है। एक इस डायरेक्शन में होगा, एक इस डायरेक्शन में होगा। जिसके साथ एंगल बनता है वहां कॉस थीटा आता है, तो मैं बोल सकता हूं ten root two cos forty five, और यहां क्या आ जाएगा, ten root two sine forty five degree. Clear है। अब देखो इस बॉक्स का जो वेट है, ये सरफेस है इसकी, इस बॉक्स का जो वेट है वो कहां लग रहा होगा, vertical downward, that is M G, और ऊपर क्या लग रहा होगा, एक नॉर्मल रिएक्शन फोर्स। जब ये बॉडी मोशन में होगी तो पीछे की तरफ एक फोर्स लग रहा होगा, that is kinetic force, surface के टेंजेंशियली लग रही होगी, tangential, that is kinetic friction. बात समझ में आ रही है? हमसे निकलवा क्या रहा है, एन, यानी नॉर्मल रिएक्शन फोर्स हमसे निकलवा रहा है। ये एन निकलवा रहा है, ये कैसे निकालेंगे? हमने पढ़ा है कि देखो जो एम जी है ना, एम जी, एम जी की वैल्यू बता देता हूं मैं आपको। मास कितना दे रखा है 2, और जी कितना दे रखा है 10, मान लो 10, ठीक है ना, तो कितना आ जाएगा ये 20। तो एम जी की वैल्यू कितनी निकल के आ गई 20। सिंपल है, अगर आपको एन निकालना है तो एन आप कैसे निकालोगे, एन बराबर किसके होता है एम जी के। तो देखो आप एन बराबर किसके हो जाएगा एम जी के, और एम जी की वैल्यू कितनी है 20 बराबर एन। लेकिन ऊपर आप देखो एक और फोर्स काम कर रहा है, एक और फोर्स काम कर रहा है, that is ten root two sine forty five.
तो जितने भी फोर्स ऊपर काम, काम करेंगे उन सबका सम बराबर किसके होगा, mg के। अगर एक होता तो n बराबर mg होता, दो फोर्स काम कर रहे हैं दोनों का सम बराबर mg है, तीन फोर्स काम करते तो तीनों का सम mg के बराबर होता। बात समझ में आ रही है? तो हम क्या करेंगे, plus ten root two sine forty five, ठीक है। अब देखो साइन फोर्टी फाइव की वैल्यू कितनी होती है, one by root two, one by root two से ये रूट टू खत्म, तो बचा यहाँ पे क्या टेन, और एन की वैल्यू निकालोगे तो क्या आ जाएगा ट्वेंटी माइनस टेन, तो एन की वैल्यू कितनी आ गई टेन। ये बात क्लियर है? यानी नॉर्मल रिएक्शन फोर्स की वैल्यू कितनी आ गई टेन न्यूटन। तो हमारे पास एन तो निकल आया, एफ के निकाल दो आप, यानी काइनेटिक friction. तो काइनेटिक friction कैसे निकालोगे आप, सिंपल फॉर्मूले में पुट कर दो, एफ के बराबर म्यू के इंटू एन, और म्यू के मुझे दे रखा है जीरो पॉइंट टू और एन आ गया मेरे पास कितना टेन, ठीक है ना। अब यहां से निकाल दो, ये कितना आ जाएगा टेन टू ट्वेंटी यानी टू न्यूटन। कितना आ गया एफ के, टू न्यूटन। तो जो काइनेटिक friction है वो कितना है टू न्यूटन। यानी अब मुझे क्या निकालना है, एक्सेलरेशन, ठीक है। तो एक्सेलरेशन कैसे फाइंड आउट करूंगा, तो सेम सिचुएशन, एक्सेलरेशन कैसे निकालना बताया था कि एफ नेट अपॉन एम, और एफ नेट का मतलब क्या था, जो अप्लाइड फोर्स है माइनस आपका friction force. अप्लाइड फोर्स कौन सा है अब, ये वाला, और friction force कौन सा है, ये वाला। तो देखो कॉस 45 की वैल्यू कितनी होती है, वन अपॉन रूट टू, और वन अपॉन रूट टू से रूट टू खत्म, तो बचा कितना टेन। इधर जो फोर्स लग रहा है इस बॉडी को मूव कराने के लिए, भाई देखो इस बॉडी को मोशन में कौन सा, कौन सा कंपोनेंट लेके जा रहा है, यही तो लेके जा रहा है, यही तो आपका अप्लाइड फोर्स होगा, तो वो कितना होगा टेन। तो टेन में से आप क्या कर दोगे एफ के, एफ के की वैल्यू कितनी है टू, तो आप माइनस कर दो टेन में से टू, टेन माइनस टू, ठीक है, अपॉन मास कितना है इसका टू, तो देखो eight by two that is four, four metre per second square. तो इसका जो एक्सेलरेशन होगा इस सिस्टम का वो होगा फोर मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। तो इसी टाइप के पैटर्न पर आपको क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है, इससे बाहर आपका क्वेश्चन नहीं जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि इसके बाद तो फिर जेई लेवल के अच्छे अच्छे सवाल आ जाते हैं, ठीक है। तो देखो ये नोट करो, इसके बाद फिर मैं आपको भी काइनेटिक जो friction के कुछ और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन करता हूं, ठीक। अब देखो, अब मुझे आपको अभी और बहुत कुछ एक्सप्लेन करना है काइनेटिक friction के बारे में, ठीक है ना। तो देखो काइनेटिक friction के बारे में मैंने अभी आपको सिर्फ एक फॉर्मूला दिया था कि एफ के बराबर म्यू के इंटू एन, ठीक है, N is the normal reaction, आप इसको एन या आर से रिप्रेजेंट कर सकते हो। और मैं आपको ये बता चुका था कि एफ के कांस्टेंट होता है लेकिन इसकी वैल्यू निकाली जा सकती है, और आपने देखा होगा दोनों क्वेश्चंस के अंदर एफ के की वैल्यू हमने निकाली है, ये बात तो क्लियर है, ठीक है। म्यू के आपको पता है कांस्टेंट होता है, ठीक है, और ये सरफेस की वैल्यू होती है, ठीक है ना, कितनी चिकनी है कितनी खुरदरी है, उसके लिए ये भी क्या होती है, कांस्टेंट होती है, ठीक है, और किसी सरफेस की होती है। अब देखो जो एफ के होता है, सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर पहला, ये कभी भी वेलोसिटी पर डिपेंड नहीं करता। तो मैं बोल सकता हूं it does not, it does not depends upon, depends upon the velocity. ये कभी भी वेग पर निर्भर नहीं करता। ये एक कॉन्सेप्चुअल और थ्योरेटिकल सवाल, ठीक है ना, ये कभी भी वेग पर डिपेंड नहीं करता, ठीक है। दूसरी चीज देखो आप, मैंने आपको म्यू जनरल केस में अब आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं, तो म्यू होता है इसे हम क्या बोलते हैं, कोफिशिएंट ऑफ friction. किसी जनरल केस की बात कर रहा हूं मैं, मैं अब काइनेटिक friction की बात नहीं कर रहा हूं। सिंपल म्यू क्या होता है, कोफिशिएंट ऑफ friction. अगर मैं म्यू के बोल दूँगा तो कोफिशिएंट ऑफ काइनेटिक friction. मैं क्या आपको सिर्फ एक जनरल केस पे बात कर रहा हूं, म्यू बराबर क्या होता है, कोफिशिएंट ऑफ friction. म्यू को हम क्या बोलते हैं, कोफिशिएंट ऑफ friction. आपने यहाँ से अगर फॉर्मूले को देखोगे तो किसी जनरल केस के लिए ये फॉर्मूला हो सकता है, काइनेटिक friction के लिए बात करोगे तो के और ये के, लेकिन किसी जनरल केस की बात कर रहा हूं तो एफ बराबर क्या आ जाएगा, म्यू इंटू एन। तो यहाँ से अगर आप म्यू की वैल्यू निकालोगे तो क्या निकल के आ जाएगा, एफ अपॉन एन। एफ क्या है, एफ एक friction force है यानी घर्षण बल है, friction force. और आप देखो एन क्या है, एक नॉर्मल रिएक्शन फोर्स, ठीक है ना, नॉर्मल रिएक्शन फोर्स यानी प्रतिक्रिया बल। अगर मैं आपसे बोलूं कि म्यू का इसका यानी कोफिशिएंट ऑफ friction का यूनिट क्या होता है, तो आप देखो ये भी फोर्स ये भी फोर्स दोनों कैंसिल, इसका मतलब इसका कोई भी यूनिट नहीं होता, नो यूनिट। पहली बात, अगर कोई यूनिट नहीं होता तो इसका कोई भी डायमेंशनल फॉर्मूला भी नहीं होता, कोई भी विमीय सूत्र भी नहीं होता। तो याद रखना म्यू एक कांस्टेंट टर्म होती है और इसका कोई भी डायमेंशनल फॉर्मूला और यूनिट नहीं होता। क्लियर है? अब जो सबसे अहमियत देने वाला सवाल है वो क्या है कि म्यू किस किस पर डिपेंड करता है। मैं बार बार बता रहा हूं, म्यू सरफेस पर डिपेंड करता है। किस पर डिपेंड करता है? सरफेस पर। तो मैं बोल सकता हूं कि जो म्यू है वो किस पर डिपेंड करता है, depends upon, depends upon the surface. ये किस पर डिपेंड करता है? सरफेस पर डिपेंड करता है, सतह पर डिपेंड करता है। दूसरा, यहाँ से फॉर्मूले के अंदर से देखोगे आप, ये म्यू बराबर एफ अपॉन एन है। म्यू कभी भी एन पर डिपेंड नहीं करता। एन की वैल्यू 20 हो या एन की वैल्यू 50 हो, एन की वैल्यू 70 हो, एन की वैल्यू 9 हो, 9 हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, म्यू एज इट इज ऐसा का ऐसा ही रहेगा। ठीक है ना। तो सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन कि mu does not, mu does not depends upon, upon normal reaction force N. N पर भी ये डिपेंड नहीं करता। एन की वैल्यू कितनी भी आप बढ़ा दो, कितनी भी आ रही होगी, उस पर म्यू का कोई इफेक्ट नहीं होगा, म्यू अपना कांस्टेंट रहेगा जितना है। कोई एन के बढ़ाने पर म्यू पर कोई भी इफेक्ट नहीं आएगा। दो चीज, ठीक है। अच्छा देखो, किसी फ्रिक्शनलेस सरफेस के लिए, फ्रिक्शनलेस मतलब घर्षणहीन, मैं बोलूं फ्रिक्शनलेस सरफेस के लिए म्यू की वैल्यू कितनी होती है, जीरो। तो मैं बोल सकता हूं किसी फ्रिक्शनलेस, फ्रिक्शनलेस यानी घर्षणहीन, घर्षणहीन, घर्षणहीन सतह के लिए जो म्यू की वैल्यू होती है वो कितनी होती है, जीरो। ठीक, अब देखो म्यू की वैल्यू जो है वन किस केस के लिए होती है, ठीक है, ये होता है इनफाइनाइट friction. क्या होता है, इनफाइनाइट friction, ठीक है, इनफाइनाइट friction यानी म्यू की वैल्यू जो वन होती है वो इनफाइनाइट friction के लिए होती है। ठीक है, एक्चुअल में यहां से दो डाटा बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रैक्टिकली और आइडियली। प्रैक्टिकली जो friction की वैल्यू है वो हमेशा ना तो जीरो होती ना वन होती, वो जीरो और वन के बीच में होती है, जीरो और वन के बीच में होती है प्रैक्टिकली एक्चुअल में। तो friction की वैल्यू है कोफिशिएंट ऑफ friction यानी म्यू, म्यू की जो वैल्यू है वो जीरो से वन के बीच में होती है। मतलब क्या है कि ये जीरो से बड़ी होती है और एक से छोटी होती है। ये बात समझ में आ रही है, जीरो से बड़ी होती है और एक से छोटी होती है, तो इसका मतलब क्या हो गया कि ये जीरो से वन के बीच में लाई करती है। प्रैक्टिकली ये रिलेशन है। अगर आइडियली मान के चलूं मैं एक केस, आइडियली, ठीक है ना, तो आइडियली ऐसा भी मान लेते हैं कि जो म्यू है वो जीरो के बराबर भी हो सकता है, ठीक है ना, क्या हो सकता है, बराबर, और आपका इस वन के बराबर भी हो सकता है, ठीक है ना। तो mu is greater than zero and less than one, equal to one, ठीक है ना। तो ये इक्वल टू भी हो सकता है, बराबर भी हो सकता है, लेकिन किस केस के लिए है, ये है आपका आइडियली। एक्चुअल प्रैक्टिकली ये डाटा होता है, हमेशा म्यू की वैल्यू प्रैक्टिकली जीरो से वन के बीच में लाई करती है, और आइडियली हम ऐसा मान लेते हैं कि म्यू की वैल्यू जीरो के बराबर या जीरो से बड़ी होती है या एक से छोटी या एक के बराबर भी हो सकती है, ठीक है ना। तो ये सब चीजें मुझे आपको एक्सप्लेन करनी थी काइनेटिक friction के अंदर, ठीक। अब देखो ये तो आपका फिनिश होता है यहाँ पे काइनेटिक friction, क्वेश्चंस भी मैं आपको करा चुका हूं। अब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर static friction को डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है ना। तो जब तक वीडियो को लाइक करें, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलती रहे।